नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है एक और नए वीडियो में। आप चाहें तो ये खबर द इकोनॉमिक्स टाइम हिंदी पर भी पढ़ सकते हैं। शेयर प्राइस में अब आ सकती है तेजी। शेयर मार्केट में बुधवार को कुछ प्रॉफिट बुकिंग देखी जा रही है। इस बीच स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन जारी है। मार्केट में अर्निंग सीजन यानी कॉरपोरेट रिजल्ट का समय निकल चुका है। अब वित्त वर्ष 2024-25 की दूसरी तिमाही के नतीजों का बेहतर बनाने के लिए कंपनियां प्रयास कर रही हैं। Texmaco Rail इंजीनियरिंग लिमिटेड की दूसरी तिमाही कहीं बेहतर हो सकती है। कंपनी के पास लगातार ऑर्डर आ रहे हैं और उसने नए मार्केट में एंट्री करनी भी शुरू कर दिया है। कंपनी ने वैगन मार्केट में अपना दायरा बढ़ाने के लिए जिंदल रेल इंफ्रा कंपनी को एक्वायर किया है। भारत में मालवाहक वैगन की अग्रणी निर्माता और रेल इंफ्रास्ट्रक्चर में service provider Texmaco Rail and Engineering Limited ने 25 जुलाई 2024 को सूचित किया था कि Jindal Rail and Infrastructure Limited और उनके मौजूदा सिक्योरिटी होल्डर अर्थात JITF Urban Infrastructure Service Limited और सिद्धेश्वरी ट्रेडेक्स प्राइवेट लिमिटेड के साथ पूरी तरह से डाइल्यूट आधार पर JIFL की 100 परसेंट शेयर पूंजी के अधिग्रहण के लिए निर्णायक समझौते किए हैं। JRIL को कमोडिटी स्पेसिफिक फ्रेट वैगन के रिसर्च एंड डेवलपमेंट, डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग में अपनी अपनी कैपेसिटी के लिए जाना जाता है। इस अधिग्रहण के साथ टेक्समैको और अपने अंतर्राष्ट्रीय प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को मजबूत किया है और अपनी डिजाइन प्रोसेस में एक मार्केट लीडर के रूप में अपनी पोजीशन को मजबूत किया है। प्राइवेट सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर से नए डिजाइन के रोलिंग स्टॉक की बढ़ती मांग के मद्देनज़र यह ट्रांजैक्शन टेक्समैको के व्यापक वन स्टॉप सॉल्यूशन पेश करने में एक महत्वपूर्ण कदम है। Texmaco Rail And इंजीनियरिंग के शेयर बुधवार को फ्लैट टू पॉजिटिव दिख रहे हैं और दो सौ छत्तीस दशमलव तिरसठ रुपये के लेवल पर कारोबार कर रहे हैं। कंपनी का मौजूदा बाजार पूंजीकरण 9,501 करोड़ रुपए है। इसके अलावा पिछले दो वर्षों में शेयरों ने 380 प्रतिशत का से अधिक का प्रभावशाली रिटर्न दिया है। तिमाही तिमाही नतीजों के अनुसार Q1 फाइनेंशियल ईयर 25 में Texmaco Rail And इंजीनियरिंग ने आठ सौ बयानबे करोड़ रुपए का राजस्व दर्ज किया है। परिचालन लाभ इकहत्तर करोड़ रुपए रहा। क्वार्टर वन फाइनेंशियल 25 के लिए नेट प्रॉफिट 15 करोड़ रुपए की तुलना में 40 करोड़ रुपए था। वार्षिक प्रदर्शन के वार्षिक प्रदर्शन को देखते हुए कंपनी ने फाइनेंशियल ईयर 25 24 में 3503 करोड़ रुपए का राजस्व अर्जित किया। फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट दो सौ बासठ करोड़ रुपए था, जिसमें एक सौ तेरह रुपये तेरह करोड़ रुपए नेट प्रॉफिट था, जबकि फाइनेंशियल ईयर 23 में 20 करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ था। दोस्तों, ये थी कुछ खबर। अगर आपको वीडियो पसंद आई प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि यहाँ पर मैं ऐसी न्यूज़ आपके लिए लाता रहता हूँ। धन्यवाद।